हिंदी की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियोज़ की जानकारी भी आपको मिलती रहे, इसके लिए घंटी भी दबाएं।
सुरेंद्र चतुर्वेदी जी ने लिखा है कि बहुत जी लिए डर कर भी, अब जिएंगे मरकर भी, और हाथों की रेखाएं देख, और हाथों की रेखाएं देख रोने लगा मुकद्दर भी। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से पीयूष प्रवाह की टेस्ट सीरीज़ के भाग उनतालीस के अंदर। पीयूष प्रवाह की आज आखिरी सीरीज है, इसी के साथ पीयूष प्रवाह पुस्तक हमारी समाप्त हो जाएगी। आज हम बात करेंगे राजस्थान के गौरव जीवन चरित्र है इसमें जो संकलित है। मैं हूं आपका दोस्त आदि गणेश। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक करें और सभी को शेयर करें। चलिए शुरुआत करते हैं। पाठ के अनुसार भारत देश में मोक्ष का अधिकारी किसे माना गया है? तो उच्च स्तर के योग्य और वीरगति पाने वाले योद्धाओं को पाठ के अनुसार भारत में मोक्ष का अधिकारी माना गया। देवनारायण जी किस कुल के थे? तो बगड़ावत नागवंशीय गुजर कुल के। अगर इनके जन्म की बात करें देवनारायण जी के, इनका जन्म एक हज़ार सत्तानवे विक्रम संवत माघ शुक्ल सप्तमी को हुआ था, जिसे भानु सप्तमी भी कहा जाता है। अगला देखिए, जय सिंह की बीमार पुत्री पीपलदे को अपने आयुर्वेद के ज्ञान से किसने भला चंगा कर दिया था? देवनारायण जी ने। और सिद्धवट के योग्य गुरुओं ने देवनारायण को क्या सिखाया था? योग विद्या। छठा प्रश्न है, बाबा रामदेव जी का जन्म कब हुआ था? 1409 विक्रम संवत भाद्रपद शुक्ल द्वितीया को। अगला है कि पूतरा पग पालने दिखे कहावत किस पर चरितार्थ होती है? बाबा रामदेव जी पर। आठवां है, बाबा रामदेव ने पोखरण के पास के किस कस्बे में भैरव तांत्रिक को मार गिराया था? तो सातलमेर कस्बे में। जम्मा जागरण का पुनीत कार्य किस जाति के द्वारा किया जाता था? मेघवाल जाति के द्वारा। किनके चमत्कार पर्चों के रूप में विख्यात है जगत भर में? बाबा रामदेव जी के। और बाबा रामदेव जी ने समाधि कब ली थी? तो भादवा सुदी दसवीं विक्रम संवत 1442 के दिन। बारह नंबर देखिए, संत जम्बेश्वर जी का जन्म किस दिन और कहाँ हुआ था? जन्माष्टमी के दिन हुआ था पीपासर में। नोखा तहसील के समराथल नामक स्थान पर किससे किसने दिव्य ज्ञान की प्राप्ति हुई थी? तो जम्बेश्वर जी को दिव्य ज्ञान की प्राप्ति हुई थी नोखा तहसील के समराथल नामक स्थान पर। और जम्बेश्वर जी ने प्रथम उपदेश कब दिया था? चौदह सौ पिचासी में कार्तिक अष्टमी को।
पंद्रह नंबर देखिए, सुल्तान सिकंदर लोदी को गो हत्या नहीं करने के लिए किसने राजी किया था, किसने मनाया था? संत जम्बेश्वर जी ने। खेजड़ली गांव की घटना कब हुई थी? 1730 ईस्वी में, और खेजड़ली जो है जोधपुर जिले में। वहीं आगे हम बात करें इस घटना के बारे में तो 1730 में जो खेजड़ली की घटना हुई थी, इसमें कितने लोगों ने पेड़ों की रक्षा के लिए अपने प्राणों का बलिदान कर दिया था? तीन सौ तिरसठ लोगों ने। अट्ठारह नंबर है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड से भीषण हत्याकांड कहाँ हुआ था? मानगढ़ पहाड़ी पर। और ये कि जलियांवाला बाग हत्याकांड से भीषण हत्याकांड है ये, ये कहा था गांधी जी ने। उन्नीस नंबर देखिए कि संप सभा की स्थापना किसने की थी? गोविंद गुरु ने। भुरोटियो नी मानू री नी मानू, इस गीत में भुरोटिया शब्द किसके लिए आया? अंग्रेजों के लिए। इक्कीस नंबर है, 1913 में किसके आदेश पर भक्तों पर गोलियां चलाई गई थी? कर्नल सटल के आदेश पर। गोविंद गुरु को किस जेल में रखा, वह क्या सज़ा सुनाई थी? तो फांसी की सज़ा सुनाई थी और अहमदाबाद जेल में रखा था इनको। तेईस नंबर है, गोविंद गुरु का अंतिम समय कहाँ बीता था? तो गुजरात में पंचमहल में कंबोई नामक स्थान पर। और मानगढ़ पहाड़ी पर आज भी मेला किस तिथि को लगता है? मार्गशीर्ष पूर्णिमा को। अगला प्रश्न है, भारत देश से यवनों की सत्ता को, यहाँ पर मिस टाइप हो गया, यवन है यहाँ पर, यवनों की सत्ता को सर्वदा के लिए समाप्त करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाने वाले थे महाराजा सूरजमल। और वहीं बात करें महाराजा सूरजमल का कि जन्म कब हुआ था, तो तेरह फरवरी सत्रह सौ सात ईस्वी को। और महाराजा सूरजमल के राजा बनने के छः माह बाद ही भारत में कौन घुस आया था? अहमद शाह अब्दाली। और पाठ में महाराजा सूरजमल को किसके समान बताया गया? तो शिवाजी, छत्रपति शिवाजी के समान। अगला देखिए, महाराजा सूरजमल ने कहाँ कहाँ तक अपने प्रभाव का विस्तार कर लिया था? अलीगढ़, हापुड़, गढ़ मुक्तेश्वर आदि जगहों तक। और आखिरी प्रश्न की सूरजमल को कौन सी नदी पार करते समय प्राणघातक चोट लग गई थी? तो हिंडन नदी पार करते समय इनको प्राणघातक चोट जो लग गई थी। तो शुक्रिया दोस्तों, ये थे कुछ विशेष प्रश्न। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और सभी को शेयर करें।